असलाम वल्योकुम यूवर्स इलियस साफ्टर कपनी के जाने में मुहमद इलियस सीशार प्रोजेक्ट वेसलर्णिंग के कवर वीडियो में जिसमें हम एबस्ट्रेक्ट से इंटरफेस पढ़ेंगे की साफ्ट्रेक्ट क्लास था वह प्रोग्रामिंग का जो हम पढ़ेंगे और इंटरफेस हमारे पास किये चीजिज है और जो structure हम ने previous class में mark किया था है कि हमाने वाले class में इसको study करेंगे तो इसको मैंने निकाल दिया हुआ हम MBC में पर पढ़ेंगे ठीक है जो पड़ी structure और इसका काम क्या है इस class में abstract class interface पर the difference between class and abstract class and then interface and abstract class difference abstract class हमारे पास जिसना मैंने आपको कल भी बताया था वो recording में तो नहीं आता लेकिन जैसे मैंने आपको example लिया था कि इसमें आप यह कर सकते हो कि अच्छा हो तो इसको implement करो चाहे तो इसको implement करो इसमें आपको options दिया जाते हैं ठीक है ना अगर उन class की जो आपको इसको abstract mark करो या उन properties को extract जितना भी है वो class का जो चीज जो आपने abstract mark की है तो वो आपके मर्जिया आप इसमें इंप्लेमेंट करो या नहीं देंगें सब्सक्राइब स्टार्ट लेते एफसे ट्लास पर सब्सक्राइब स्टूडियो उपन करते हैं अच्छा इसको खतम करो यहां से अच्छा मैं यहां पर स्ट्रेटिक मेतड वाइड में अच्छा मैं एक class यहां से create करता हूँ यह class से पहले abstract से पहले मैं आपको एक और चीज यहां पर implement करता हूँ that's called interface यह पर इस abstract पर आके इसको implement करते हैं तो यहां से मैं एक interface create करता हूँ like interface और चीज़ के अपने एक interface होता है ना उसके तुर्वा मुस्से interactions करते हैं तो यह हमें आपको एक्जामपल देता हूँ student का अगर यहां पर मेरे पास एक developer बैटा हुआ है अब इसको मैं करो कि आप यह task करो लेकिन इसका prototyping पहले हो चुका है आप यह task करो लेकिन इसका prototyping पहले हो चुका है वो किस तरह कि students में मुझे क्या चाहिए एक student class में वो इसको मैं बतारो कि जाके student interface से इसको inherit करो आप वो खुद बखुद पता चल जाए कि इसमें मुझे क्या करना है एक sketch बना हुआ है एक interface बना हुआ है अलड़ी लेकिन आप इसको सिर्फ implement करना है आपको इसको सिर्फ implement करना है बस यही आपको करना है वो इस interface को मुझे काल करते है पिर इसको implement करते है पिर इसको जितनी भी methods है उसको इसको जो बाड़ी है वो इसको implement करते थे सो इसको पहले से एक स्केल मिल जाता है ठेकन उसको तरिकार मिल जाता है कि आपको किया किया कर रहा है इस क्लास में तो चलिए मैं आपके एक्जामपल देता है यहां पे मैं एक इंटरफेस बनाता हूँ यहां इंटरफेस से पहले मैं और चीज यहां पर clear करता हूँ कि मैं चलो एक class ले लेता हूँ और इसको मैं नाम देता हूँ student ठीक है अब इस student में मुझे किया करना है अगर मैं किसी को बताओ कि जाकि student class बनाओ inherit करो इंटरफेस है और जूब इंटरफेस में वो इंप्लिमेंट कर रहा हूँ तो मतलब मैंने एक बॉंडरीज रख किये हमने पहले उस पे काम की है लेकिन इसको इंप्लिमेंट नहीं की या अगर मैं इस अब मैं इस बात को एक जगा पर रखता हूँ और आदा उससे बन पॉंड पर अगर मैं किसी डिवलिपर्स को ये बदाओ किसी प्रोग्रामर्स की बदाओ कि जाओ स्टूर्ट क्लास बनाओ तो मुझसे पूचेगा कि मुझे इसमें क्या करना है तो फिर मुझे बैट के इनको समझाना पड़ेगा कि आपको ये भी करना है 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 दीगा तो हर हर चीज इसको समझाना पड़ेगा पर अगर अगर इंटरफेस है मेरे पास तो यहां से मतलब इसको पता चल जाए कि मुझे स्टूइट्स में क्या करना है अच्छा तुम्हें इससे यहाँ पर एक इंटरफेस बनाता हूँ इंटरफेस और इसको मैं नाम देता हूँ आई स्टूडन्ट आपको इंटरफेस को आई से स्टार्ट करने वो भी के बिडल से याद रखो ऐसे अब स्टार्ट नहीं कर सकते हूँ ठीक हैं आपको यहाँ पर आई लिखना होगा यह देख रिनेम आई स्टूडन्ट तू स्टूडन्ट फिक्स दा वाइलेशन्स देखें अगर मैं वाइले अच्छा अब यह देखो यह मुझे बता रहे हैं कि इनेम स्टूडन्स नेम रूल्स वाइलेशन्स प्रिफेक्स चलिए मैं इसको खतम कर देखें अच्छा अब मुझे यहाँ पर इंटरफेस से पहले आई लिखना पड़ेगा अब यह मुझे दुबारा बता रहे हैं कि तो आई श्टूडन्स तो हमें किया करना पड़ेगा यहाँ पर हमें यह देखो इसके नीचे यह जो इन डॉटस आपको नजर आ रहे हैं इसलिए आ रहे हैं कि अगर मैं यहाँ पर आई लिख दू तो यह भी वाइलेशन्स खतम हो जाएगे यहाँ पर अब यह मर्क होगा interface students अगर मैं यहाँ से इसको खदम करूँ तो अब दूबारा देखो यहाँ पर पिर आजाएगी ठीक है कि यह आप violations कर रहे हो तो आपको interface के लिए पहले I से start करना होगा ठीक है ना अच्छा मैं यहाँ पर लिखता हूँ class student अब इसका मतलब फाइद ही कि है कि हम I से को start अगर हम वाइरेशन से बचते दूसरे अगर हमें students पर class चाहिए तो बना सकते otherwise पर नहीं बना सकते same name हो जाएगा तो इसलिए क्योंकि interface class structures abstract class यह सब चीज़ जो एक दूसरे के साथ तो इसलिए इसका name difference रखना बहुत ज़रूरी है आता हूँ इस पर अभी तक हमने इसको नहीं पढ़ा है ठीक है अच्छा हम interface में क्या करता हूँ मैं कहता हूँ कि अगर कोई student class बनाए तो इसमें मुझे क्या क्या चाहिए मैं एक sketch बनाता हूँ यहाँ पे चलिए मैं यहाँ पेक method बनाता हूँ ठीक है public लिखता हूँ ठीक है और यहाँ मैं कहता हूँ कि यहाँ पे print dmc एक यह method होना चाहिए अच्छा आपको जो interface में यह public specifier z नहीं निकना है यह आपको नहीं निकना है ठीक है क्योंकि यह by default public होता है इंटरफेस में method by default public होता है याद रखको that is interreplace मूल नहीं ठीक है ना के interface का method है जो properties है जो भी है इप इसकी properties भी नहीं होती है interface की ठीक है इसकी फिर नहीं होती है properties नहीं होती है इसकी just methods यहाँ पे नहीं नहीं वो नहीं हो सकती है ठीक है अच्छा अब मैं यहाँ से वाइड एकवर यहाँ पे overloaded method बनाता है उडीमसी का method नहीं इसमें body नहीं हो सकती है मैं string और यहाँ से रखता हो इसका road number है में चाहिए पर आपको यहाँ से मतलब वो result में चाहिए इसके body नहीं होगी ना वो इस implementation class में आपकर हो जाए मैंने आपको बता है कि यह just a sketch है महाँ पास तो यहाँ पर यहाँ सिर्फ वो चीज़े लिक्त हो जो आपको required हो तो जो आप developer बैटेगा उसको implement करेगा software उसमें आपके project पर काम करेगा तो आपको ऐसी ही advance company में आपको interfaces में लेगी कि आप जाके वहाँ से insert करो चाहिए वहाँ से inherit करो कर जाए वहाँ से inherit करो इस लाइक प्रोटोटाइपिंग इसको क्योंड़ डेवलिपर प्रोटाइपिंग है क्योंकि काम से पहले आपने sketch बना दिया कोडिंग का तो इससे आसानी होती है जो वतलब team lead होता है वही बनाता है कि मैं इसमें यह चीज़ भी चाहिए यह भी चाहिए यह भी चाहिए फिर इस चीज़ को अब दुबार यूज कर सकते हो यह कर सकते हो वह कर सकते हो ठीक है क्योंकि advance company में ऐसा नहीं होता है कि आपको designing भी करना पड़ा है और implementation भी करना पड़ा है नहीं अब बस एक चीज़ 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 करना पड़ा है जिस तरह doctor specialist होती है किसी था अब कि एक अपनी specialization होगी कि अपना skill होगा कि इसमें आपको expertise होगे उसमें यह ना उस पे आप आगे जाएंगे तो Microsoft में तो ऐसा नहीं है कि कोई बस सब कोछ करें नहीं इसा तो नहीं है ना हर कोई बस specific का बस specialist होगा अगर कोई multiple काम कर सकता है तो इसको पर कहते है flex developer और इसकी इतनी mangs है पूरे दुनिया में कि मैं आपको क्या बताऊ एक आम developer को मिलती है पचास ज़र तो उसको मिलती है 250 लेक मतलब 250,000 उसको मिलती है मतलब उससे पांच गुन ना उसकी salary ज्यादा होती है जो multiple चीज़ों पर काम करता है इसको flex developer केते हैं हमारे field में यह stack or flow पे जाओ वहाँ पे job field में जाओ वहाँ पे required होगी flex developer required उसकी salary चार पांच गुन ना ज्यादा होगी उनकी उनसे क्योंकि flex developer क्या करते हैं वह आप के लिए website भी बनाता है तो उसका mobile बीबर बनाता है मतलब इसकी उस तो platform पे उसकाम करते तो आपके साथ मतलब आपकी कोई team की जरुएती नहीं है बस एक बन ऐसा आप कोछ करता है तो अगर आप पुरी जो team में आप साड़ी तीन लाग salary इसको देते हो तीन लाग 50,000 तो एक को आप 250,000 तो एक को आप 250,000 तो आपके पूरा जिंद ही आपके साथ काम करेगा मत समझते हो ना तो flex developers हो गयते हैं वो हमारी field में बहुत rare है अच्छा flex developers को एक बात नहीं आपको बता रहा हूँ flex developers में भी वह होता है जिसको multiple languages में काम करते हैं जो design भी करते implementation में करते हैं मतलब mobile इसने सी कहे या वीब सी कहे लेकिन वेफ का वो design भी करते हैं implementation भी करते हैं इसके से लिए पर कम हो जाते हैं लेकिन इसमें काम करते हैं यह तो बहुत रहे हैं आपको हजार और लाकों में सिर्फ एक में लेगा यह उतना कम है पर अमार जो रभे न इसको पर इसमें से खास बना है जो कूपयर मौसी जिता है यह nestling आए क्योंकि यह बहुत कम होते हैं जो यह अन्हों फिल्ड में स्टाट लैता है तो उसके लाइफ में सिर्फ परोगरामिंग उताा है उसके लाइफ ही और कुछ नहीं होता यायसा ओल उना करता है एह से जागे किसी और के लिए किसी और च्छीज और चीज़ के लिए वो फैन नकालता है तो इसको देख मतल़ा पहले से दे चुका साए कि मैं यू भी करूbildung फिर वो चीज कंप्लीट करके उसमें आगे जाते है और चीज़ के साथ पकिलता है और किदे मैं इन सब को कवर करूँगा क्योंकि और सीख सकते हैं मैं नहीं सीख सकता हूँ ऐसे लोग फ्लेक्स डिवलेबर बन जाते हैं ठीजे ना और यह बोध रहे रहे हैं यहाँ पुरी पिशावर में पुरी पकिस्तान में आपको जदे से ज़्यादा पचास सथ में नहीं से ज़्यादा नहीं मिलेंगे आपको तो अगर आप 100% टाइम जो आपका है ठीज़े हैं 16 गेंटे जो टाइम है आपके पास ठीज़े हैं इसमें से अगर 12 गेंटे आप परोग्रामिंग को देंगे ना आप बनोगे फ्लेक्स डेवलेबर मल्लिबल चीज़ों पर आप काम करो ये पर लेकिन अगर आप इसको 3-4 गेंटे दो गेंटे दो गेंटे तो पर आप सिर्फ डेवलेबर्स हो सकती और कुछ नहीं याद रखो ठीक है इसको जितना टाइम दो ये और नहीं ये आपको चमका देगा आपका स्किल जबर्दस हो जाएगा ठीक है काम करने के काबिल जाएगा और आगे आप बहुत समझधार हो तो ये ना मैं और रियल टाइम एग्जामपल नहीं देता हूँ तो ये ना बस उसको छोड़ो कि वो ते दिमाब हर टाइम गूमता है ना इंसान को पर उसके चेंड नहीं मिलता है तो एग्जामपल मैं नहीं देता हूँ तो आप खुद बाती समझधार हो अच्छा मैं इसको यहां से इन्हेरिट करता हूँ क्लास इंटरफेसे में इन्हेरिट करता हूँ तो चलिए मैं यहां पर वो जो कॉलन है इन्हेरिटन्स का वो सेंटिक्स और फिर आई स्टूड़न्स मैं यहां पर लिखता हूँ अब तो देखो, यहां पर एक error आ रहा है, यह मुझे बता रहा है, यहां पर student does not implement interface member, यह जो interface का member है, यह यहां पर implement नहीं हो चुका है, इसको implement करो, और मुझे बता भी रहा है कि यहां पर दू methods implement नहीं हो ए, मतलब मुझे one by one वो बता रहा है कि यह नहीं हो, अच्छा, नीच अब मैं, implement interface या implement interface explicitly, या मैं खुद implement कर लूँ, या यह मुझे sketch provide करे, तो चलिए मैं उपर इस पर click करता हूँ, जैसे मैं click करूँगा, यहां पर मुझे two method यहां पर design होगा, अच्छा, तो यह interface नहीं हमें provide कर, अच्छा, अगर मैं एक को remove कर दूँ यहां से, तो यह मुझे पिर बदा रहे हैं कि एक को आपने implement नहीं की है, तो जब मैं इस पर click करूँगा, एक और दुबारा उल्टे, अच्छा, अब यहां से मैं कर सकते हूँ, जिसमें आप लिख सकते हो, console.rightline, यह हैं, और print dmc, यहां से, मैं इसको copy करता हूँ, यहां पर मैं इसको add करूँ, यहां print dmc, यहां रोड नंबर, देगे, अब अगर मैं students का यहां पर method, मतलब reference बना लू, is equal to new, std data print dmc, यहां अगर मैं यहां से std print dmc, और इसको यहां से road number पास करूँ, चलो, 12 मैं पास करता हूँ, यह road number भी यहां पर मैं print करता हूँ, अच्छा, अब मैं इसको run करता हूँ, अच्छा, यह देख, ठीक है, तो interface हमें एक sketch provide करते हैं, जिसमें हम पहरे इसको implement करते हैं, अच्छा, तो यह हमारे पास interface, इसके जितनी भी members है, वो आपको implement करना ही होगा, ठीक है न, वो आपको one by one सब को implement करना है, अब जाते हैं, इसमें तो कोई मसला नहीं है, interface में, बस जिसका यही काम, इसका field नहीं होता है, बस चाहँ रखो, इस यहां पे पापको एक स्पेसिफार यहां पे लेए लिए लिखना, यह बाइडिफार्ट पब्ली के होता है, ठीक है, तो अच्छा, अब मैं जाता हूँ, एफस्टर क्लास पे, यहां पे मैं एक क्लास बनात इस यहां पे मैं आपको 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 क्रैक अब जाते हैं इस इप्स्ट्रेक्ट क्लास बनाता है और यहां पर मैं मर्क करता हूं इस एक बनाता हूं स्टूड़ंट क्लस और पिर उसके यहां पर नहींदš ऑने सब्स्ट्रक्ट ठीक है अब मैं इसको एबस्ट्रेक्ट मैंने मार्क किया अच्छा अब जिस तरह से हम यहां पे एक स्पिसिफायर प्रोवाइड नहीं के बाड़ी फाल पॉब्लिक हैं यहां पे आपको प्रोवाइड करने क्योंकि इसमें हम मैंतर्स नहीं बना सकते हैं सिर्फ मेंबर्स इस प्रिंट डीमसी और यहां पर मैं प्रिंट डीमसी अबस्ट्रेक्ट लेगता हूँ आचा अब यहां पर हमने हम एड़ कर सकते दीजना अब अगर मैं चाहूद के यह मैं रखता हूँ कि इसको आपको चैन में इम्लिमंट करना है मतलब बाइडिफार्ट आपको डीमसी मिल लेकिन अगर आप इंप्लिमेंट कस्टमाइजेशन करोगे तो आप यहां से कर सकते हैं तो मैं इसको क्या कर दूँगा एबस्ट्रेक्ट जब मैं इसको एबस्ट्रेक्ट मार्क करूँगा तो यहां पर student.printmc cannot declare a body because it is marked abstract फिर आपको यहां पर body नहीं लिखना है यहां पर एक ओर option है हमारे पास और यहां पर मैं लिखता हूँ string road number यहाँ पर अगर मैं चाहूँ तो अपना methods बना सकता हूँ बना सकता हूँ लिकिन अगर मैं चाहूँ कि यह मैं छिल्ड के लिए छोड़ता हूँ ताकि छिल्ड इसकी implementation करें तो मैं यहाँ से abstract करूँगा पर अब तो अज़ समझ मैं ही कि यहाँ पे में implementation भी कर सकता हूँ यहाँ पे में properties भी बना सकता हूँ लेकिं interface में हम नहीं बना सकते थे ते लिए में यहाँ से rule number यह दे को हमने यहाँ पे property भी बना कोई errors वगरा है नहीं है ना तो मतलब यहाँ पे एक तो हम methods भी बना सकते लेकिं जो method हम abstract mark तो this means यह child में implement करेंगे वहाँ पे इसकी body होगी यहाँ पे just definition ठीक है अब मैं जाता हूँ child पे student info यहाँ से ले लेता हूँ मैं यहाँ पे और जह तो यहाँ से कामा लागा कि मैं यहाँ पे इसको paste करता हूँ मतलब ठीक है अच्छा अब यहाँ पे जो है implement abstract class अब मैं यहाँ पे implement abstract class करता हूँ यह देखो अब यह print रोलंबर जो है ना अब यहाँ पे यह दो methods है यह देखो यह मुझे बता रहे हैं यहाँ पे the students are already defined DMC तो यहाँ पे मैं इसको change करता हूँ DMC RE करते हैं इसको ठीक है अब यह देखो अच्छा बेस्क लास जो है ना वो आपको interface पे नहीं यहाँ पे लिखना पड़े गड़े ठीक है ना क्योंकि यह class है यह लिख दिए class भी है यह class है ठीक है और यह just interface class है class ही नहीं ठीक है ठीक है अच्छा student info यहाँ पे आपको I से start नहीं A से start नहीं लेना है जिससे start लेना वो ले लो ठीक है interface को I से start लेना ठीक है अगर नहीं लोगे तो पर यह programming violation में आता है अच्छा अब यहाँ पे मैं R लिखता हूँ तोड़ा डिफ्रेंट हो जाया वहाँ से अच्छा अब यह देखको यहाँ पर में इसकी इसको ओडराइड होता है पर वारण पर यह वहाँ पर जाके ओडराइड होता है एफ्ट्रक्लास। पर मेमुरी में कि इसका बॉड़ी है चैल से बॉड़ी उठा के हम नहीं कर सकते हैं. क्योंकि हम मुझे होगा यहuting है और होगा क्यों मैं आपको ऐसे नहीं कर सकते हैं. झी लिए प्लास को एप्स्ट your लेटाँ। अब जब मैं इस को एप्स्ट लूए लूए तो फिर मुझे अगर inplemente करो तो करूँ अगर ना करो तो ना करो अब बात समझ में अब यहाँ पर अगर मैं यह देखो यह student से अच्छा अच्छा अब इस ट्रेक क्लास के हम instance create नहीं कर सकते ठीक है ना इसका object हम बना नहीं सकते इस ट्रेक क्लास के ठीक है अगर इसका object आपको बना नहीं तो आपको यहाँ पर एक और क्लास लेना होगा क्लास study चलिए मैं लिखता हूँ यहाँ पर students है इसको inherit और पिर यहाँ पर आएके अच्छा अब भी यहाँ पर देखो यहाँ पर मुझे चलिए मैं यहाँ पर इसका object मैं यहाँ पर बनाता हूँ तो अब यहां से अगर मैं STD डाट करूँ तो यहां से मुझे प्रिंटर DMCR यहां पर दीगा ना तो जब मैं इसको रंड करूँ यहां से अब देख सकते कि abstract class का भी प्रिंट हो गया दीगे तो abstract class का जो object है वह आप नहीं बना सकते दीगा ना अच्छा एpstit class यूज होते है वह जबे बेस खांद दीगे ना एपसे क्लास है चाइर यूज हूज कर सकते हैं इसका implementation ना करें, तो यहा पे हम इसको as abstract काल करेंगे देखे ना, तो हमारे पास option हो ये, अरिफ्यमेंट करना चाहओ तो, करो और ना करो तो ना करो परक्त नहीं पड़ते हैं, देखे, अब abstract class की हमारे पास क्या है? abstract class हमारे पास क्या है? ये class है ना? क्लास है और तुस्तों नहीं है अच्छा यह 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 काल कैसे करोंगी तो यह सिरफ बेस्क्रास डूल-ख यह जितनी बार भी हिर दी निकाल करो लगिन यह फिर होगा बेस्क्रास अब यह देखो, यहाँ पर क्लास एंफु है, स्टूडेंट इनफु हो है यहाँ पर यूस होए, यूस होए जे बेस्क्रास इसका फाइड है मारे पाइस है कि हमें sketch बनाते हैं लेकिन इसमें अपने implementation करते हैं और इसमें साथ योड़ इसमें अच्छा में आपको इसमें यह पर करते हैं तो चलिए इसमें लेते हैं अच्छा मैं आप बनाता हूँ high student यहाँ पर इसका जो है high student admission अब students के लिए admission भी है ना admission process अच्छा अब मैं जाके यहाँ से current रफेस से भी इसके implement करता हूँ अब मैं एक abstract class ले लेता हूँ यहाँ पर दूसरा student admission अब student मैं जाके होँ यहाँ पर इसको भी यहाँ से implement चलिए interface से पहले मैं लेकना पड़ाए ठीक है तो चलिए मैं यहाँ से लेकता है अब यह आप देखो यहाँ पर मुझे एक error जगारेट होगा और मुझे यहाँ पर बताता है कि आप सिर्फ क्लास को यह एक क्लास से इंहरेट कर सकते हैं सिंगल इंहरेटन से आपे सर्फेक्रास संपोर्टडड आप सकते हैं वह पर एक मुझे लिश्द्या से स्बटूर्टड है सबस्क्राड़ क्लास glamorous क्लास थे जा सकते हैं लेकिन आप multiple interfaces को inherit कर सकते तो अगर आपको multiple interfaces चाहिए या multiple चीज़ों से आपको class inherit करना है तो उस time पे आपको interface use करने है otherwise आपको abstract class use करो ठीक है जो requirement जिस तरह होता है उसके वेस पे पर आपको decision लेना होगा ठीक है जब आपकी logic बनेगी ना तब आप इस programming को use करोगा याद रब क्योंकि चार साल पंच साल हम तो programming को सीखते हैं बार बार सीखते हैं बार बार सीखते हैं यह देखो ना चार साल अपने university में हमने programming सीखा लेकिन को application आप लोगों ने implement किया अभी तक नहीं किया है ना क्योंकि आप लोगों का logic नहीं है सिर्फ एक logic था जो मैंने देखा था आप सब ने implement किया था that is a copy shop माशालला logic है अब लोगों की लेकिन हम आपको रास्ता बताना है तो अब जब मैं project स्टार्ट करूंगा तब आपको पता चले कि हाँ अब यह programming का मकस्त यही था जो हमने चार पन साल सीखे किए कभी CC का तो कभी CC का तो कभी CC का तो कभी statement तो कभ जाके विब programming भी हमने किये विब designing भी किये लेकिन अभी तक कोई products आप लोगों नहीं नहीं बनाए तो इसलिए हम provide करते project based training नाट and courses नाट की चीज़े बिल को नहीं project based training provide करते बस market के इसको उतनी चीज़े से काते जितने भी project होता है बागी वो खुछ सीख लेगा ना अगर मैं तीन महीनी में सरफ c sharp कर लूँ फिर तीन महीनी में जाके मैं विब we farm एक technology सीखूँ थीर महीनी में जाके मैं entity framework सीखूँ थीर महीनी में जाके skable सीखूँ थीर एक साल में तो सिरफ मुझे technologies सीखना पड़ेगा 1 साल पूरा लगेगा ठीक है ना हमारी जो पठान ल towny point का पतह नहीं होता है न तो पेरत Principxis ना उесто j exception ना हो जा यह वो और OFF चाहते हैं मुझे पता है नहीं यह एक बीमारी है हम्हें लेकिन यह सही ही है क्योंकि हम्हें point चाहिए ना यार destination चाहिए ना सिख्खिकिन ले रहे ले रहे जाए विड़ृट destination's point आप कैसे decision लोगे कि मैं इस source स्टार्ट लोगा इस display तक को जोगा तो इसकी बेच मुझे जो जो कुछ करना है that is called decision तो जब मैं source स्टार्ट ले लो रहे हैं तक मुझे पढ़ता नहीं तो कैसे मैं decision लोगा बात को समझा करो समझाएए न आपको तो इसलिए हम provide करते project based rank थाएए कि आपको destination बताएए कि आपको क्या करना है ठीक है न अभी तक आपने कितने courses किये अभी तक आपने कितने courses किये अभी तक नहीं जी दो किये आपने अभी तक पुछ का कुछ मतलब फाइदा नहीं है क्यों कि जब इसको real implement करेंगे तब आपको बदे है इसको use करेंगे अच्छा तो चलते हम दोबारा यह दा हमरे पास abstract class यह दा हमरे पास interface तेक है न abstract class में अमरे पास options होताइ अगर हम चाहे तो implement करें अगर एक्षाए तो implement ना कर तेक है अगर implement नहीं करना चाहते है तो इसको इसको just mark करे abstract बस implement मत कर अगर करना है तो इसको आगे कर, इंटरफेस होता है, जिस मतलब इसकी प्रपॉर्पॉर्टीज नहीं होती है, इसकी प्रपॉर्पॉर्टीज होती है, इसकी नहीं होती है, इसकी नहीं होती है, अच्छा, इसकी प्रपॉर्पॉर्पॉर्टीज होती है, इसकी नहीं होती है, ठीक है यह multiple supported है inheritance की इसके multiple supported नहीं है हर चीज की अपने file नुकसान आते हैं ठीक है आपको logic पर बेस पर इसको use करने परोग्रामे में आपको आगे बताऊंगा कि हम इसको कैसे use करेंगे अच्छा आप class एन abstract class पर आते हैं तो class abstract class के हम object नहीं बना सकते हैं जिसके object बना सकते हैं इसमें हम जो है ना abstract methods बना सकते हैं जिसके body नहीं बनाते हैं और child इसको implement करते हैं यहां पर हम ऐसे नहीं कर सकते हैं देखेंगे इसी तरह difference इसकी भी है वसी दू तरह difference है इसकी तो यह था आज का हमारा class जिसमें हमने abstract class interface class and abstract class and different between interface and abstract class नहीं वो हम आके वहां पर पढ़ेंगे तो यह था हमारा project based c-sharp course अगर आपको देखने हैं आगे c-sharp क्यामें c-sharp full सीखने हैं या जू भी करने हैं तो मैं आपको refer करता हूं Otherwise हमारे videos आ भी रहे हैं step by step जितनी भी हैं पुशिश करें कि इसको पश्टों में बनाया और रुदों में बनाया ताकि आपको मतलब और भी अच्छा समझाएं तो उसके लिए आपको वेड़ करना पड़ेगे एक महीना Otherwise आप स्टार्ट कर सकते हो मैरा भी teacher है मैंने भी इसको follow किया माशालला जबर दिस teacher है हो तो आप इसको follow कर सकते हो Otherwise अगर आपको यही करने के नहीं हमें teachers को follow कर दे ताकि उनकी लेजिए उनकी मतलब आपको समझ जा रही है तो पर सही तरीका यह होता है फीर्ड में जानी की कि आप एक teacher को follow करो तो आपको अपको प्रोइड करते हैं और आए जाओ तो आपको मतलब destination point जल्ली मिल जाएगी आपको वो picking जो है न वो आपकी मतलब जल्ली clear हो जाएगी वो logic भी जल्ली clear हो जाएगी क्योंकि अगर आप multiple mind से सीको गयना तो आपको मसला होगा लेकिन अगर आप a command CC को गयना तो आपको मसला नहीं होगा इसलिए मैं इस चैनल पे अपने YouTube चैनल पे पहतान भी upload करूँगा जो मुझे जतना आता है जतना projects मैंने किया है Java भी मैं upload करूँगा जतने मैं Android application इसमें बनाए जिसमें मतलब उसमें desktop applications बने जावा में अभी मैं बना रहा हूँ जितना मैं PHP में बनाता हूँ देखिया उसमें भी hotels वगयर applications मैंने बनाई है PHP में देखिया तो इन्शालला उसकी भी हम टूर्ट अप्लोड करेंगा बूस्ट्रिप वगयरा उसकी आरही है ACCs वगयरा इसके design वगयरा की वो slides इन्शालला वो complete हो चुके हैं और वो भी हम upload करने वाले हैं बस उसके तकरीब एक महीना आदा महीना लगेगा तो वो भी clear हो जाएगी इसमें हर चीज़ की to tourism प्रोवाइड करते हैं क्योंकि अगर कोई समझता है कि मैं flex developer बनना चाहता हूं तो इसके लिए हमारे channel में welcome है क्योंकि multiple चीज़े सीखना मुक्तलि टीचर से बहुत-बहुत मुश्किल है मैंने सीखा है खुद तो मतलब बहुत मुश्किल है ठीकि नहीं ऐसा भी हो मतलब मेरे साथ हो चुक है कि मैं कंपनी को 3-3 दिन भी नहीं किया हूँ और मुझसे salary काड़ते रहे हूँ लेकिन मैंने यह ठान लिया था कि मैं multiple चीज़ों पर काम करूँगा क्योंकि अगर Americans कर सकते हैं अगर US वाले कर सकते हैं तो हम में क्या कम है अगर जब मैं इनको देखू ना तो हो multiple चीज़ों पर काम करते हैं लेकिन हम जो हमारी जो मल्क की या मतलब जो पतान भाई है या जूब यह ठीक है यहां के रहने वाले एशिया की ठीक है तो वो बस multiple चीज़ों पर नहीं जायती है बस एक चीज़ में अपने सारे जिंदगे गुजार लेता है इस तरह गुजार लेता है जिज़े बस मतलब बहुत छोड़ो एक्सांपल ठीक है क्योंकि मैं जाके वहीं एक्सांपल पर दोगा तो मसला यह ठीक है कि इन्शालला हम भी चीज़े प्रोवाइड करने वाले ठीक है तो अगर फालो करने फ्यून में जाना है तो एक टीचर को फालो करो अगर सीख सकते हो तो multiple से सीख लो अच्छी बात है तो इन्शालला हम स्टार्ट लेंगे दूबार इसके मिल सारूर पे अगर में क्लास विल स्टार्ट इसके मिल सारूर